नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल स्टार्टिंग फ्रॉम Scratch पे। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो ये पार्ट टू है जो मैं एक सीरीज लेकर आया था पिछले छः मंथ का जो इंपॉर्टेंट current affairs है उसका ये पार्ट टू है। अगर पार्ट वन की बात करें तो उसमें मैंने 65 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए थे और इस बार मैंने 55 क्वेश्चंस को मैं लेकर आया हूं आप लोगों के बीच में। तो टोटल 120 क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे पिछले छः महीने के, जो कि सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, जो कि आगे आने वाले कोई भी हालिया जो एग्जाम आने वाले हैं उसमें ये सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगे और कई एग्जाम्स में आपको हूबहू क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं तो उसका जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा। पार्ट वन आप लोग ज़रूर जाकर देखिए क्योंकि वो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट 65 क्वेश्चंस थे और ये पार्ट टू है जिसमें 55 क्वेश्चंस है। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। पहला क्वेश्चन देखते हैं। विराट कोहली ने अपना पचासवां एक दिवसीय शतक किस देश के खिलाफ लगाया? तो अभी हाल ही में 2023 वर्ल्ड कप में वो ये लगाए थे अपना पचासवां एक दिवसीय शतक। तो आपको ये बताना है कि वो किस देश के खिलाफ लगाए थे। ऑप्शंस में है ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, न्यूजीलैंड या तो फिर श्रीलंका। तो ये चारों आपके ऑप्शंस हैं। तो आप लोग सारे के सारे क्वेश्चंस को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। 55 क्वेश्चंस है इस वीडियो में, जरूर अटेम्प्ट कीजिए और लास्ट में आप लोग एक कमेंट भी कीजिएगा कि आप लोगों ने कितने प्रश्नों के सही उत्तर दिए हैं। तो जब जब क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आए तो आप लोग पहले वीडियो को पॉज किया कीजिए और उसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट किया कीजिए। इससे आप लोगों को ज़्यादा अपने आप को समझने में बेहतर लगेगा। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है न्यूजीलैंड। विराट कोहली ने न्यूजीलैंड के खिलाफ अपना पचासवां एक दिवसीय शतक लगाया था। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग कौन सी है? ऑप्शंस में है Surat Diamond Bourse, the Pentagon, Shanghai Tower या तो फिर सीसीटीवी हेडक्वार्टर्स। तो जो दुनिया की अभी सबसे बड़ी बिल्डिंग है वो है सूरत डायमंड बॉस, जो कि इंडिया में है। इसके पहले था पेंटागन यूएस का, बट अब हो गया है सूरत डायमंड बॉस। तो दूसरा का यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तीसरा देखते हैं, दुनिया के सबसे बड़े कार्यस्थल सूरत डायमंड बॉस, जिसका भी हम लोग पिछले क्वेश्चन में बात किए थे, एस डी बी शॉर्ट में कहिए, उसको किसने डिजाइन किया है? आपको उस कंपनी का नाम बताना है। ऑप्शन में है Anagram Architects, Morphogenesis, Perkins and Will या तो फिर पर्किंस एस्टमैन। तो इसे डिजाइन किया गया था मॉर्फोजेनेसिस के द्वारा। तीसरा का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चौथा देखते हैं, वैश्विक स्तर पर इस्पात उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है स्टील प्रोडक्शन में? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या तो फिर फोर्थ।
तो इंडिया का स्थान है दूसरा। जो टॉप पे है वो है चाइना। यहाँ पे उसका मैंने जिक्र किया है, चाइना जो है वो टॉप पे है स्टील प्रोडक्शन में। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है? मतलब मिल्क के प्रोडक्शन में सबसे बड़ा जो देश है वो कौन सा है? इंडिया, यूएस, पाकिस्तान या तो फिर चाइना। तो वो है इंडिया। दूध का उत्पादन में इंडिया सबसे बड़ा देश है। तो पांचवा का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। छठा क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य ने 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड या तो फिर राजस्थान। तो वो राज्य है गुजरात, जहां पे नए साल के उपलक्ष्य में मतलब कि 1 जनवरी 2024 को ये रिकॉर्ड बनाया गया, जिसमें पचास हजार से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट किए और 108 स्थानों पर इन्होंने एक साथ सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। सातवां क्वेश्चन देखते हैं, विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किस हवाई अड्डे ने जीता है? मतलब बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड किस एयरपोर्ट को मिला है? ऑप्शंस में है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि अहमदाबाद का है, तो इसे नहीं मिला है। दूसरा देखते हैं केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि बेंगलुरु एयरपोर्ट है, तो इसे ये अवार्ड मिला है। इसके बाद जो ऑप्शन में है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, इसे भी ये अवार्ड मिला है, मतलब दोनों को ज्वाइंटली ये अवार्ड मिला है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बोथ बी एंड सी। तो सातवां का ऑप्शन डी करेक्ट है। आठवां क्वेश्चन देखते हैं, संस्कृत भाषा के लिए संस्कृत एकेडमी पुरस्कार, जो संस्कृत एकेडमी अवार्ड है 2023 को, 2023 का, वो किसे दिया गया है? ऑप्शंस में है नीलम सर, सरन गौर, संजीव दूसरा में, तीसरे में संदीप जोशी, चौथा है अरुण रंजन मिश्रा जी। तो यहाँ पे ये चारों को ही अवार्ड मिला है, बट यहाँ पे चूंकि संस्कृत भाषा का पूछा जा रहा है तो ये अवार्ड मिला है अरुण रंजन मिश्रा जी को। बाकी जो तीन है नीलम सरन गौर, इनको मिला है ये अवार्ड इंग्लिश भाषा के लिए। दूसरे है संजीव जी, इनको मिला है ये अवार्ड हिंदी भाषा के लिए। और ये संदीप जोशी हैं, इनको मिला है गुजराती भाषा के लिए। तो अवार्ड तो चारों को मिला है, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है संस्कृत एकेडमी अवार्ड, तो वो मिला है अरुण रंजन मिश्रा जी को। तो आठवां का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नौवां देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ द्वारा किस खिलाड़ी को F I H men's player of the year 2023 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस में है पी आर श्रीजेश, हार्दिक सिंह, कृष्ण पाठक या तो फिर गुरिंदर सिंह। तो ये मिला है हार्दिक सिंह को, तो नौवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। दसवां देखते हैं, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया?
ऑप्शंस में है गोरखपुर, अयोध्या, संभल या तो फिर वाराणसी। तो ये इन्होंने किया था संभल ज़िले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास। तो आप लोग जब क्वेश्चन आपके सामने आता है तो वीडियो पॉज करके पहले कमेंट ज़रूर किया कीजिए। कई लोग एक दो प्रश्नों का कमेंट करते हैं, फिर आगे वो छोड़ देते हैं। तो इससे क्या है, आपको अपने आप को जाँच करने में ज़्यादा हेल्प मिलेगा अगर आप लोग रेगुलर कमेंट करते रहिएगा तो। तो दसवां का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक ये जान लीजिए कि लॉर्ड कल्कि जो है, इनको लॉर्ड विष्णु का दसवां अवतार माना जाता है। ग्यारहवा देखते हैं। हाल ही में इक्सचिक नामक एक वैक्सीन को यूएसएफडीए द्वारा मंजूरी दी गई है। यूएसएफडीए का फुल फॉर्म देख लीजिए, US food and drug administration. तो इसके द्वारा इक्सचिक नामक एक वैक्सीन को मंजूरी दी गई है। तो यह किस बीमारी का पहला वैक्सीन है, फर्स्ट वैक्सीन है, किस बीमारी का? डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया या तो फिर डायबिटीज। तो ये चिकनगुनिया का पहला ऐसा वैक्सीन है जिसको अभी मंजूरी दिया गया है। तो ग्यारहवा का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। बारहवा देखते हैं, जातीय जनगणना करने वाला दूसरा राज्य कौन सा बना है? दूसरा जब यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका मतलब पहला कोई और था, तो दूसरा आपको बताना है। तो ऑप्शंस में है झारखंड, कर्नाटक, राजस्थान या तो फिर आंध्र प्रदेश। तो दूसरा राज्य बना है आंध्र प्रदेश। तो बारहवा का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको जानना है पहला कौन था, तो पहला था बिहार। जातीय जनगणना करने वाला पहला राज्य था बिहार, दूसरा बन गया है आंध्र प्रदेश। तेरहवा क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में लॉन्च हुई नीति आयोग की कृषि विपणन सुधार रैंकिंग में कौन सा राज्य टॉप पर रहा? मतलब एग्रीकल्चर मार्केटिंग रिफॉर्म्स जो है उसको लागू करने में कौन सा राज्य टॉप पर रहा? ऑप्शंस देख लेते हैं, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या तो फिर आंध्र प्रदेश। तो जो राज्य टॉप पर रहा वो है आंध्र प्रदेश। तो ये तेरहवा का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरे नंबर पे जो राज्य था वो था यूपी, उत्तर प्रदेश। चौदहवा देखते हैं, हाल ही में भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति जिसका नाम है स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस, इसका अनावरण किया गया। अनावरण मतलब अनवील्ड, कहाँ पे किया गया, किस राज्य में ये किया गया? भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति का अनावरण किया गया। आंध्र प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र या तो फिर उत्तर प्रदेश। तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश में। तो चौदहवा का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ये मूर्ति इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि ये काफ़ी लंबा भी है, जिसकी लंबाई जो है वो है 206 फीट टॉल है। ये 206 फीट लंबा है ये मूर्ति भीमराव अंबेडकर जी का। आगे देखते हैं पंद्रहवा, गणित का प्रतिष्ठित रामानुजन पुरस्कार 2023 ये किसे दिया गया है?
ऑप्शंस में है रुइगजियांग जैंग, नीना गुप्ता, यांकिंग टैंग या तो फिर कैरोलिना अराउजो। तो ये दिया गया है रुइगजियांग जैंग। तो यहाँ पे पंद्रहवा का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा और ये चाइना से बिलोंग करते हैं। तो पंद्रहवा का ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। सोलहवा देखते हैं, हाल ही में किसे विज्ञान के क्षेत्र में नीदरलैंड्स के सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस में है doctor Joyeeta Gupta, Thea Hilhorst, Frank Grosveld या तो फिर एवलिन क्रोन। तो ये दिया गया है डॉक्टर जोइता गुप्ता को। सोलहवा का ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। ये नीदरलैंड्स का जो विज्ञान के क्षेत्र में सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, स्पिनोजा पुरस्कार जिसको कहा जाता है, वो दिया गया है डॉक्टर जोइता गुप्ता को। सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, इसरो के द्वारा 2024 में लॉन्च किया गया पहला मिशन कौन सा है? ऑप्शंस में है एक्सपोसैट, जिसका फुल फॉर्म है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट। दूसरा है निसार, जिसका फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar. तीसरा है गगनयान वन। चौथे ऑप्शन में है गगनयान टू। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, एक्सपोसैट जो है वो 2024 में लॉन्च किया गया इसरो का पहला मिशन है। बाकी जो तीनों ऑप्शंस में है निसार, गगनयान वन और गगनयान टू, ये इसरो के इस साल के आगे लॉन्च करने वाले मिशंस का नाम है बाकी के तीनों का। बट पहला जो लॉन्च कर दिया गया वो है एक्सपोसैट, जिसका फुल फॉर्म है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट। अठारहवां देखते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस ये किस दिन मनाया जाता है? 8 जनवरी, 9 जनवरी, 10 जनवरी या तो फिर 12 जनवरी। तो ये मनाया जाता है 9 जनवरी को। अठारहवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बारे में आगे जान लीजिए, ये सेलिब्रेट इसलिए किया जाता है जो ओवरसीज इंडियन कम्युनिटी है उनका जो इंडिया के डेवलपमेंट के प्रति जो योगदान है उसको ये सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है। इसके बाद ये है कि ये इसी दिन क्यों मनाया जाता है, 9 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जो महात्मा गांधी थे वो साउथ अफ्रीका से इंडिया रिटर्न होके आए थे 9 जनवरी 1915 को, और उसके बाद ही उन्होंने यहाँ के स्वतंत्रता संग्राम में पार्टिसिपेट किया था, तो इसीलिए ये दिन काफ़ी खास है। आगे देखते हैं उन्नीसवां प्रश्न, विश्व कैंसर दिवस यह कब मनाया जाता है? 2 फरवरी, 3 फरवरी, 4 फरवरी या तो फिर 5 फरवरी। तो ये मनाया जाता है 4 फरवरी को। उन्नीसवां का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो इस साल का जो थीम था तो वो था close the care gap. Actually 2022 से 2024 का एक ही थीम है, close the care gap, everyone deserves access to cancer care. हर किसी को कैंसर के सुधार के लिए मौका मिलना ही चाहिए। आगे देखते हैं बीसवां क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य में कैंसर का दर जो है वो सबसे अधिक है?
मिजोरम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश या तो फिर त्रिपुरा। तो ये तो एक्चुअली सारे ही नॉर्थ ईस्ट स्टेट में कैंसर का जो रेशियो है वो काफ़ी हाई है बाकी स्टेट्स के मुकाबले, बट अगर सबसे हाई की बात करें तो वो है मिजोरम में। तो बीसवा का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इक्कीसवां देखते हैं, बैलन डी और अवार्ड 2023, ये अवार्ड का नाम है बैलन डी और अवार्ड। ये किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये एक्चुअली फुटबॉल में दिया जाता है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo या तो फिर नेमार। तो ये जीता है लियोनेल मेसी ने। इक्कीसवां का ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। बाईसवां देखते हैं, नीलावु कुदीचा सिम्हांगल, ये किसकी आत्मकथा है? आत्मकथा का मतलब होता है अपनी जीवनी के बारे में खुद ही लिखना। तो ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? ऑप्शंस में है S Jaishankar, S Somanath, K Sivan या तो फिर निर्मला सीतारमन। तो ये है एस सोमनाथ का ये ऑटोबायोग्राफी है। ये एस सोमनाथ इसरो के चेयरमैन है अभी। तो बाईसवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तेईसवां देखते हैं, देश का पहला कार्टोग्राफिक, कार्टोग्राफिक का मतलब होता है मानचित्र कला, तो कार्टोग्राफिक म्यूजियम पहला ये किस राज्य में बनाया गया? देश का पहला है ऐसा। ऑप्शंस देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब या तो फिर गुजरात। तो ये बनाया गया है उत्तराखंड में पहला कार्टोग्राफिक म्यूजियम। तेईसवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चौबीसवां देखते हैं, हाल ही में किस देश ने भारत के आठ पूर्व नौसेना के अधिकारियों को मौत की सजा सुनाई थी? तो एक्चुअली बाद में इस सजा को रिवर्स कर दिया गया था और आठों छूट कर अब इंडिया वापस आ चुके हैं। बट वो कौन सा देश था जिसने नौसेना के जो पूर्व अधिकारी थे उनको आठ ऐसे पूर्व अधिकारियों को मौत की सजा सुनाई थी? वो ऐसा देश कौन सा था? ईरान, टर्की, पाकिस्तान या तो फिर कतर। तो ये देश था कतर। चौबीसवां का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो एक्चुअली ये आठ जो पूर्व सेना अधिकारी थे नौसेना के, तो इनको एस्पियोनेज के केस में अरेस्ट किया गया था, मतलब जासूसी, एस्पियोनेज। और इनको कतर के जो एक कोर्ट था वह उन्होंने इसको मतलब इन आठों को मौत का सजा सुनाया गया था। तो एक्चुअली ये कहाँ पे काम कर रहे थे? ये दोहा जो कतर की राजधानी है, तो वहाँ पे बेस्ड एक कंपनी थी डाहरा ग्लोबल, वहाँ पे ये लोग एम्प्लॉय थे, मतलब वहाँ ये लोग काम करते थे। पच्चीसवां देखते हैं, अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा देश है? ऑप्शंस देख लेते हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान या तो फिर म्यांमार। तो अभी के डेट में जो सबसे बड़ा उत्पादक है अफीम का वो है म्यांमार। पच्चीसवां का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
छब्बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? UNGA United Nations General Assembly जो है, उसके सेवेंटी एट्थ जो होने वाला है असेंबली, उसके प्रेसिडेंट कौन बने हैं? ऑप्शंस में है डेनिस फ्रांसिस, अब्दुल्ला शाहिद, रुचिरा कंबोज या तो फिर एंटोनियो गुटेरस। तो ये ये बने हैं डेनिस फ्रांसिस। तो 26 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे रुचिरा कंबोज जो है, ये है इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं यूनाइटेड नेशंस में, वही हैं रुचिरा कंबोज जी। एंटोनियो गुटेरस हैं यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल हैं ये एंटोनियो गुटेरस। आइए देखते हैं सत्ताईसवां क्वेश्चन। फोर्ब्स की world's highest paid female athletes 2023 की सूची को किसने टॉप किया है? मतलब पहले नंबर में अर्निंग के मामले में फीमेल एथलीट कौन है? ऑप्शंस में है Serena Williams, Naomi Osaka, Iga Swiatek या तो फिर मारिया शारापोवा। तो ये हैं ईगा स्वियातेक जो कि पोलैंड की हैं। ये एक टेनिस प्लेयर हैं और ये पोलैंड की हैं। तो ये हैं हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट। तो ये 2023 की हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट रही थी, उस सूची को यही है टॉप किए थे। आइए देखते हैं अट्ठाईसवां क्वेश्चन। हाल ही में शेरिंग तोबगे को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस में है मलेशिया, सिंगापुर, साउथ कोरिया या तो फिर भूटान। तो ये नियुक्त किए गए हैं भूटान के प्रधानमंत्री। अट्ठाईसवां का ऑप्शन डी करेक्ट है। उनतीसवां देखते हैं। हाल ही में अहमद अवाद बिन मुबारक को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस में है यमन, ओमान, सऊदी अरबिया या तो फिर कुवैत। तो इनको नियुक्त किया गया है यमन का प्रधानमंत्री। उनतीसवां का ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। तीसवा देखते हैं, इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? ऑप्शंस में है Prabowo Subianto, Joko Widodo, Anies Baswedan या तो फिर गैंजर प्रनोवो। तो ये बने हैं प्राबोवो सुबियांतो। तीसवा का यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट है। इकतीसवां देखते हैं, लग्जमबर्ग के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ये जो देश है लग्जमबर्ग, इसके नए प्रधानमंत्री बने अभी हाल ही में, तो कौन बने हैं? ऑप्शंस में है Luc Frieden, Xavier Bettel, Javier Milei या तो फिर जीन क्लॉड जंकर। तो ये बने हैं लुक फ्रीडेन। थर्टी वन का ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, इनकी तस्वीर यहाँ पे लगी हुई है। बत्तीसवां देखेंगे, बट उसके पहले थोड़ा सा ये जान लेते हैं, ये यहाँ के पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे, पहले ये फाइनेंस मिनिस्टर थे, अब ये उसी देश के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। और ये सक्सीड करेंगे जेवियर बेटल को, मतलब जेवियर बेटल थे पहले, इनके पहले जो प्रधानमंत्री थे वो जेवियर बेटल थे। बत्तीसवां देखते हैं, हाल ही में पेड्रो सांचेज ये किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं? ऑप्शंस में है अर्जेंटीना, लग्जमबर्ग, चिली या तो फिर स्पेन। तो ये बने हैं स्पेन के नए प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज। तैतीसवां क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर ये निम्न में से किस देश के सुल्तान बने हैं? Ibrahim Iskandar, Indonesia, Malaysia, Thailand या तो फिर कंबोडिया। तो ये बने हैं मलेशिया के नए सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर। चौंतीसवां देखते हैं, भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? सीआईसी मतलब चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, ये अभी कौन बने हैं? ऑप्शंस में है हीरालाल समरिया, यशवर्धन कुमार सिन्हा, बिमल जुल्का या तो फिर सुधीर भार्गवा। तो यहाँ पे आप ये पिक्चर में देख के आप लोग समझ गए होंगे, ये हैं हीरालाल सामरिया जी और यही बने हैं अभी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर सीआईसी। तो चौंतीसवां का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पैंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में एफटीआईआई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस में है नसीर नसीरुद्दीन शाह, नाना पाटेकर, राज बब्बर या तो फिर आर माधवन। तो एफटीआईआई का फुल फॉर्म होता है film and television institute of India. तो इसके नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये बने हैं आर माधवन। पैंतीस का यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। छत्तीसवां देखते हैं, हाल ही में किन्हें एसपीजी का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है? एसपीजी होता है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। तो इसके नए जो प्रमुख बने हैं वो कौन है? ऑप्शंस में है आलोक शर्मा, अरुण कुमार सिन्हा, जनरल मनोज पांडे या तो फिर एडमिरल आर हरि कुमार। तो ये बने हैं आलोक शर्मा बने हैं एसपीजी के नए चीफ या नए हेड बने हैं ये। सैंतीसवां देखते हैं, Indian railway catering and tourism corporation मतलब आईआरसीटीसी, इसके नए जो चेयरमैन और या तो फिर आप कहिए प्रबंध निदेशक, चेयरमैन और प्रबंध निदेशक ये कौन बने हैं? सीएमडी नए बने हैं, तो ये कौन है? ऑप्शंस में है संजय कुमार जैन, अजित कुमार, देवेंद्र पाल भारती या तो फिर विवेक सिन्हा। तो ये बने हैं संजय कुमार जैन बने हैं आईआरसीटीसी के नए सीएमडी मतलब चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। तो सैंतीसवां का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अड़तीसवां देखते हैं, हाल ही में पावर ग्रिड का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? मतलब नया यहाँ भी सीएमडी पूछा जा रहा है, chairman and managing director power grid company का। तो पावर ग्रिड एक महारत्ना कंपनी है, आप लोग जानते होंगे जो सबसे हाईएस्ट होते हैं नवरत्ना, ये है महारत्ना कंपनी पावर ग्रिड। तो इसके नए सीएमडी कौन बने हैं? ऑप्शंस है रविंद्र कुमार त्यागी, श्रीकांत कांडीकुप्पा।
अनिल कुमार त्यागी या तो फिर अमन दास गुप्ता। तो ये बने हैं रविंद्र कुमार त्यागी बने हैं पावर ग्रिड के नए सीएमडी। उनचालीसवां देखते हैं, हाल ही में किसने भारत सरकार के मुख्य हाइड्रोग्राफर के रूप में कार्यभार को संभाला है? लोचन सिंह पठानिया, एडमिरल हरिकुमार, वीरेंद्र सिंह पठानिया या तो फिर लालचंद सिंह पठानिया। तो ये संभाला गया है लालचंद सिंह पठानिया के द्वारा, नए हाइड्रोग्राफर हैं इंडिया के ये। तो उनचालीसवां का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हाइड्रोग्राफर मीन्स वाटर रिलेटेड, चाहे लेक्स हो, ओशियंस हो, सीज हो, उनके बारे में सारे स्टडीज जो करते हैं उन्हें वो कहा जाता है हाइड्रोग्राफर। चालीसवां देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन बनाया है? मतलब इसमें मतदाताओं को वोटिंग के प्रति जागरूक करने के लिए बनाया जाता है नेशनल आइकॉन। तो ये इलेक्शन कमीशन ने हाल ही में किसे बनाया है? ऑप्शंस में है एम एस धोनी, विराट कोहली, राजकुमार राव या तो फिर सलमान खान। तो ये बनाया गया है राजकुमार राव को। तो चालीसवां का यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इकतालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राधा रतूड़ी को किस भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? मतलब फर्स्ट विमेन चीफ सेक्रेटरी। तो ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इस स्टेट में पहली बार कोई विमेन चीफ सेक्रेटरी बनी है। तो वो स्टेट कौन सा है? उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड या तो फिर झारखंड। तो ये बनी है उत्तराखंड की फर्स्ट वीमेन चीफ सेक्रेटरी। बयालीसवां देखते हैं, हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है? रमेश पवार, अमोल मजुमदार, डब्ल्यू वी रमन या तो फिर वी वी एस लक्ष्मण। तो ये बनाया गया है अमोल मजुमदार जी को। तो बयालीसवां का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तैतालीसवां देखते हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, शॉर्ट में कहते हैं बीएसई, तो इसके अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का? ऑप्शंस में है प्रमोद अग्रवाल, एस एस मुंद्रा, अनिल अग्रवाल या तो फिर अनुराग अग्रवाल। तो ये बनाया गया है प्रमोद अग्रवाल जी को बीएसई का, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नया चेयरमैन। चौवालीसवां देखते हैं, हाल ही में institute of chartered accountants of India ICAI इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं, मतलब किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस में है रंजीत कुमार अग्रवाल, चरणजीत सिंह नंदा, अनिकेत सुनाल तालती या तो फिर जय कुमार बत्रा। तो ये बनाए गए हैं रंजीत कुमार अग्रवाल जी को आईसीएआई का नया अध्यक्ष या नया प्रेसिडेंट। पैंतालीसवां, बथुकम्मा त्योहार ये किस राज्य में मनाया जाता है?
ऑप्शंस है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका या तो फिर तेलंगाना। तो ये मनाया जाता है तेलंगाना राज्य में। तो पैंतालीसवां का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। छियालीसवां, प्रसिद्ध गोटमार मेला ये किस राज्य से संबंधित है? गोटमार मेला जो है ये किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन में है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड या तो फिर राजस्थान। तो ये संबंधित है मध्य प्रदेश से, यही लगता है ये गोटमार मेला। तो छियालीसवां का ऑप्शन ए करेक्ट है। सैतालीसवां, हाल ही में किस राज्य में 115 मिलियन वर्ष पुराने शार्क के जीवाश्म मिले हैं? मतलब फॉसिल्स मिले हैं शार्क के जो कि 115 मिलियन वर्ष पुराने हैं। किस राज्य में मिले हैं? मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान या तो फिर आंध्र प्रदेश। तो ये मिला है राजस्थान में। सैतालीसवां का ऑप्शन डी करेक्ट है। अड़तालीसवां देखते हैं, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किन्हें सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस में है कोविड वॉरियर्स, प्रथम जो कि एक एनजीओ है, आर रामानुजम या तो फिर नरगिस मोहम्मदी। तो ये किया गया है कोविड नाइन्टीन वॉरियर्स जो थे उनको सम्मानित किया गया है इंदिरा गांधी पीस प्राइज 2022 से। तो अड़तालीसवां का ऑप्शन ए करेक्ट है। उनचासवां देखते हैं, चौथे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? Fourth Khelo India university games. Options में है उत्तर प्रदेश, असम, पंजाब या तो फिर हरियाणा। तो ये किया जा रहा है असम में। उनचासवां का यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। पचासवां देखते हैं, बट उसके पहले देख लेते हैं जो इनॉग्रल एडिशन था वो हुआ था उड़ीसा में, मतलब first Khelo India university games जो हुआ था वो उड़ीसा में हुआ था। और इस बार क्या है, fourth Khelo India university games है, शॉर्ट में इसको के आई यू जी लिखते हैं। तो इसमें 213 यूनिवर्सिटीज़ जो हैं इंडिया के अलग अलग यूनिवर्सिटी, वहाँ से पार्टिसिपेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और इस बार का जो मैस्कॉट है वो है अष्टलक्ष्मी जो कि एक बटरफ्लाई है। पचासवां क्वेश्चन देखते हैं, पहलो खेलो इंडिया, पहले जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुए 2023 में, इसकी जो पदक तालिका थी इसमें किस राज्य ने टॉप किया? मतलब मेडल टैली में टॉप किस राज्य ने किया first Khelo India para games 2023 में? ऑप्शंस में है पंजाब, उड़ीसा, हरियाणा या तो फिर महाराष्ट्र। तो ये टॉप किया गया हरियाणा के द्वारा। तो पचासवां का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इक्यावन देखते हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल मतलब मेंस सिंगल का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस में है Jannik Sinner, Daniil Medvedev, Rohan Bopanna या तो फिर मैथ्यू एबडेन।
तो ये जीता गया है मेन सिंगल ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में जैनिक सिनर के द्वारा। तो इक्यावन का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और अगर पूछा जाए विमेन सिंगल में तो वो आर्यंका सबलेंका ने जीता है और मेंस डबल्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो जीता है रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एडन ने मेंस डबल में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बावन। वर्ष 2023 के लिए ICC men's T twenty cricketer of the year का पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया गया है? ऑप्शंस में है विराट कोहली, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव या तो फिर रचिन रविंद्र। तो आप पिक्चर देख के समझ गए होंगे, ये मिला है सूर्य कुमार यादव को ICC men's T twenty cricketer of the year 2023। तिरपन क्वेश्चन नंबर देखते हैं। ICC one day cricketer of the year किसे चुना गया है 2023 के लिए? ऑब्वियसली ऑप्शंस में विराट कोहली, बाबर आजम, केन विलियमसन या तो फिर रोहित शर्मा। तो ये चुना गया है विराट कोहली को। तो तिरपन का यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चौवन देखते हैं, जनवरी 2024 के लिए किसे ICC men's player of the month का पुरस्कार मिला है? तो साल का मिलता है, बट हर मंथ भी अवार्ड मिला जाता है कि इस मंथ कौन सा खिलाड़ी बेस्ट था। ऑप्शंस में है Shamar Joseph, Amy Hunter, Pat Cummins या तो फिर ट्रेविस हेड। तो जनवरी मंथ के लिए जो बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड था ICC men's player of the month, वो मिला था शमर जोसेफ को, जो कि ये एक वेस्ट इंडीज के बॉलर है और इनको हाल के एक सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के साथ बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए अवार्ड दिया गया था। तो मेन में दिया गया था शमर जोसेफ को। और अगर वीमेन की बात करें कि मतलब जनवरी में जो सबसे बेस्ट खिलाड़ी रहे वीमेन में, वो थी एमी हंटर, जो कि आयरलैंड की थी। आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो है दुबई में, यूएई, और आईसीसी के जो चेयरमैन है वो है ग्रेग बार्कले। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज के वीडियो का। तो हाल ही में हट्टी समुदाय को किस राज्य सरकार द्वारा अनुसूचित जनजाति मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब्स में मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब्स का दर्जा दिया गया है हट्टी समुदाय को, तो किस राज्य के द्वारा दिया गया है? ऑप्शंस में है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या तो फिर जम्मू एंड कश्मीर। तो ये दिया गया है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा हट्टी समुदाय को दिया गया है शेड्यूल्ड ट्राइब्स का दर्जा दिया गया है। तो ये थे हमारे 55 क्वेश्चंस। तो अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो को देखे हैं तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए कि आप लोगों ने कितने प्रश्नों के सही उत्तर दिए हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, काफ़ी मेहनत जाता है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपके पास लाने के लिए। और अगर आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं तो उसको ज़रूर देखिए। पार्ट वन में जो 65 बेस्ट क्वेश्चंस थे वो मैंने लिए थे, तो 65 उसमें थे और इसमें है 55, मतलब 120 प्रश्न आप लोगों के कवर हो चुके हैं। तो आप लोग ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसमें वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी कर दीजिए वीडियो को अगर अच्छा लग रहा है तो। और अगर पार्ट वन आपको देखना है तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप लोग प्लीज़ पार्ट वन को जाकर जरूर देखिए, क्योंकि वो और बेस्ट क्वेश्चंस थे, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो में। Thank you so much.